और इस वक्त हम रामलला का दर्शन आपको करवा रहे हैं सीधा ayodhya से। प्रधानमंत्री मोदी भी राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र में पहुंचे हुए हैं और अब हमारे साथ एक खास मेहमान जुड़ रहे हैं, सुधांशु जी महाराज। आपने नाम सुना है, आप उनके प्रवचन सुनते आ रहे हैं, बचपन से हम सभी उनके प्रवचन सुनते आ रहे हैं। इस खास मौके पर, दिवाली के अवसर पर सुधांशु जी महाराज क्या आज हमारे साथ अभी जुड़ रहे हैं और वो क्या कुछ कहेंगे प्रधानमंत्री मोदी का आगमन। सुधांशु जी महाराज नमस्कार, TV9 Bharatvarsh पे आपका स्वागत है। PM Modi का आगमन हो गया है ayodhya में और एक ऐसी तस्वीर, एक ऐसी अद्भुत तस्वीर देखने को मिल रही है जो ayodhya वासी इंतजार करते हैं इस बात का कि वो सेंटर ऑफ अट्रैक्शन दुनिया में कही जाती है। बहुत बहुत स्वागत है आपको। क्या कहेंगे आप दिवाली के अवसर पर दीपोत्सव की शानदार ये जो कोशिश होती है ayodhya की, अपना ही रिकॉर्ड तोड़ती है, तो क्या कहेंगे आप?
सबसे पहले तो मैं
ये अपनी जमीन पर नर्सरी बना के सिर्फ झाड़ बेचकर साल में 2 करोड़ कमाते हैं। उनके सीक्रेट्स को सीखना चाहते हैं तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड करें।
सभी दर्शकों को बहुत बहुत शुभकामनाएं अर्पित करता हूं। यह अपने आप में एक बहुत बड़ा ऐतिहासिक अवसर है और सभी के लिए गर्व का विषय है। आज जिस प्रकार से हम देख रहे हैं कि आसमान से लेकर धरती तक प्रकाश ही प्रकाश है, सभी के हृदयों में श्रद्धा और इस समय का उत्कर्ष आवेश भी है, आनंद भी है, हर्ष भी है। यह एक ऐसा अवसर है जिस पर हम गर्व कर सकते हैं और हम सबकी आंखें इस समय साक्षी बन रही हैं इस इतिहास को होते हुए देखते हुए।
जी।
और मैं सभी के लिए मंगल कामना करता हूं। परमेश्वर ने हमें यह अवसर दिया है। अनेक अनेक वर्षों से यह सबको प्रतीक्षा थी कि यह अवसर आए और अब हम लोग यह भी देखने वाले हैं कि वो इतिहास भी घटेगा जिसकी प्रतीक्षा हमेशा से थी और जो आने वाले समय के लिए सभी के लिए गौरव का विषय बनेगा।
जी।
मंगल कामना करता हूं और TV9 के लिए भी मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन जिस तरीके से श्री राम का जीवन सबके लिए प्रेरणा स्रोत है, हर परिस्थिति में कर्तव्यों का पालन श्री राम ने किया है, एक बड़ी सीख जरूर हमें मिलती है। सुधांशु जी, प्रधान सेवक की ayodhya में मौजूदगी, ये कितना बड़ा संदेश?
देखिए, भगवान राम जो है मर्यादा पुरुषोत्तम है और मर्यादा का अर्थ होता है वह चीज़ जैसे किसी भी देश और दूसरे देश के बीच में जो सीमा रेखा होती है उसको मर्यादा कहते हैं। ऐसे धर्म और अधर्म के बीच में एक वह रजत रेखा जिससे थोड़ा सा आगे चले जाएं तो अधर्म हो जाता है और उस तक टिके रहें तो धर्म रहता है।
जी
भगवान राम ने हम सबको मर्यादा सिखाई, इसलिए वेदों में ये लिखा है सप्त मर्यादा कव्यस्ततक्षु।
जी।
ज्ञानी ध्यानी लोगों ने, ऋषियों ने हमें 7 मर्यादाएं बताई हैं। भगवान राम ने उन सब मर्यादाओं को संसार के सामने रखा और हमारे देश के प्रधानमंत्री समस्त मर्यादाओं का पालन करते हुए आज सभी के हृदयों में उस रस का संचार कर रहे हैं, जिससे पता लगता है कि जीवन में मर्यादा ही मनुष्य को मनुष्य बनाती है और इसी आधार पर हम विश्व के कल्याण की कामना कर सकते हैं। यही वो भावना है जिसके आधार पर तमसो मा ज्योतिर्गमय का संदेश हमारे हृदय से होते हुए पूरे विश्व में जा रहा है।
जी।
दिनेश गौतम बोल रहा हूं। मैं ayodhya में मौजूद हूं, उस जगह जहां अब प्रधानमंत्री पहुंचने ही वाले हैं। रामकथा पार्क में मौजूद हूं और यहां पर चारों तरफ जो उत्साह मैं देख रहा हूं वो अलौकिक है, मैंने ऐसा कभी देखा नहीं। तो सबसे पहले तो आप मेरा प्रणाम स्वीकार करें। नमो ब्रह्मण्य देवाय गो ब्राह्मण हिताय च जगत हिताय कृष्णाय गोविंदाय नमो नमः। ayodhya की पावन भूमि से मैं आपको प्रणाम कर रहा हूं। और अब मैं ये जानना चाहता हूं, राम राज्य ये अवधारणा है और उसको चरितार्थ करना ये एक चुनौती है। आज के परिदृश्य में ayodhya को ऐसा देखते हुए, दीपावली में दीपोत्सव को ऐसा देखते हुए आपके मस्तिष्क में क्या क्या आ रहा है?
देखिए, इस समय सभी के मन में एक ही बात आती है कि बड़ा हो या छोटा हो, गरीब हो या अमीर हो, किसी भी प्रकार का व्यक्ति हो, सभी को न्याय मिले, अभाव हटे, अज्ञान हटे, अकर्मण्यता मिटे और चारों ओर एक ऐसा वातावरण बन जाए कि सब किसी को लगे कि ये हमारा अपना शासन है, सबको लगे कि देवत्व तो धरती पर उतरा है, सबको ये महसूस हो कि हम सब अपने कल्याण के साथ दूसरे के कल्याण की कामना भी करते हैं। क्योंकि धर्म की परिभाषा ऋषि वेदव्यास ने जो दी है वह दी है धारणा धर्म इत्याहु धर्मो धारयते प्रजा, जिसके धारण करने से प्रजा का, मनुष्य का कल्याण होता है और जिसके बिना व्यक्ति का काम नहीं चल सकता। या ये कह सकते हैं आत्मनः प्रतिकूलानि परेशान न समाचरेत, जैसा हम अपने लिए चाहते हैं वैसा दूसरों के साथ व्यवहार करें। उसी धर्म की स्थापना, वही मानव धर्म, वही मानव के कल्याण के लिए जो आचरण है उसकी स्थापना का राज्य जो है वो राम राज्य है, जिसमें एक छोटे से गरीब की भी आवाज़ सुनी जा सकती है, बड़े से बड़े की भी आवाज़ सुनी जा सकती है।
जी जी जी
जहाँ अन्याय को मिटाने की सबसे पहले कामना है, अभाव दूर होना चाहिए, अज्ञान दूर होना चाहिए, अकर्मण्यता मिटनी चाहिए, आलस्य हटना चाहिए और साथ साथ इस बात के लिए भी कि निर्दयता ना रहे।
जी। सुधांशु जी संक्षेप में सुधांशु जी, जी जी, संक्षेप में, बहुत थोड़े समय की कमी है, अगर एक लाइन में आपको ये बताना हो, क्योंकि आपके प्रवचन बताते हैं कि रियलिटी क्या है, किसी समस्या का हल क्या है, तो अगर एक लाइन में अगर आप संक्षेप में बता पाएं कि भगवान श्री राम के आदर्शों का पालन कैसे करेगा कोई भी व्यक्ति, तो वो कैसे बताएंगे आप?
जी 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 जी। देखिए, सबसे पहले तो हम ये जानें कि रामायण आचार संहिता है। भगवान राम ने उस तरह के उपदेश नहीं किए जैसे मैं गीता में देखते हैं, लेकिन उन्होंने आचरण के माध्यम से संसार को उपदेश दिया है कि किस प्रकार से जीवन जिया जा सकता है, कैसे माता पिता का सम्मान किया जाना चाहिए, भाइयों में कैसे प्रेम होना चाहिए, कैसे परिवार में सबका ध्यान रखा जाना चाहिए, कैसे एक छोटे से व्यक्ति की भी आवाज़ को महत्व दिया जा सकता है, संतान के प्रति हमारा क्या कर्तव्य हो सकता है, समाज और राष्ट्र के लिए हमारा क्या कर्तव्य हो सकता है, ये सारी चीज़ें जो है वो भगवान राम से हमको मिलती हैं।
जी जी।
जी चलिए, आप हमारे साथ जुड़े सुधांशु जी, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया।
ये अपनी जमीन पर नर्सरी बना के सिर्फ झाड़ बेचकर साल में 2 करोड़ कमाते हैं। उनके सीक्रेट्स को सीखना चाहते हैं तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड करें।